विपक्ष के कड़े विरोध के बावजूद सरकार विवादस पद नागरिक्ता संशोधन विधेयक 9 दिसंबर को लोग सभा में पेश करने की तयारी में है। केंदर बीजद वा टी आरेस जैसे शेत्रिय दलो के समर्थन से इस बिल के राजसभा में पारित होने के प्रती भी आश्वस्थ है। अगरिक्ता संशोधन बिल संसद में पेश किये जाने की तयारी के बीच कॉंग्रेज ने मुद्दे पर रणनीती तै करने के लिए गुरुवार को प्रमुख विपक्षी दलों के निताओं के साथ बैठकी। राजसभा में नेता प्रतिपक्ष गुलाम नभी अजाद के साथ बैठक में तरिन्मूल कॉंग्रेज द्रिमुक आप और कुछ अन्य विपक्षी दलों के नेताओं शामिल थे। कॉंग्रेज के पूर्वध्यक्ष राहूल गांदी ने कहा कि उनकी पार्टी नागरिक्ता संशोधन बिलका पिरोत करेगी। करके मानवतावादी एवं धरम निर्पेख्ष संविधान की मन्शा और बुनियाती धाचे के बिलकुल खिलाफ उठाया गया कदम है। बदलाव संविधान निर्माताओं दुआरा प्रदत भारतिय नागरिक्ता के धर्म निर्पेख्ष सारूप को पूरी तरह से बदल कर भाजपा RSS दुआरा तयार किये गए बहु संख्यावादी डिजाइन में तब्दिल कर देगा। राम मंदिर बाबरी मजजिद विवाद पर सुप्रीम कोट के फैसले के बाद शुकरवार को बाबरी धाचे के विधवन्स की पहली बरसी पर पुलिस ने चाक चौबांद सुरक्षा विवस्ता की है। जीले को 4 जोन, 10 सेक्टर वा 14 सब सेक्टर में बाटा गया है। सम्वेदन शील स्थलोब वा प्रमुख चुराहों पर भारी फोर्स ने चाक चौबांद कर दिया गया है। से जुड़े मार्गों पर रूट डाइवर्जन रहेगा। अयुद्ध शहर के 14 वाजिले के 9 डाइवर्जन पॉइंट को चिनहित कर निरिक्षक मुख्य आर्शी यातायात पुलिस और होम गार्ड्स लगाए गए है। 38 स्थानों पर सैंड बैग मोर्चा बनाया गया है। यहां स्वचालित हत्यारों से लेस पुलिस बल के जवान मौजूद रहेंगे। मिश्रित अबादी के 269 स्थानों का चिनहानकन करके मुबाइल ड्यूटी लगाए गई है। अगजनी की गठनाओं की रोक्थाम के लिए मुख्य अग्री शमन अधिकारी के नित्रित्व में 10 टीम वा फायर उपकरन चिनहिद स्थानों पर स्तापित के गए हैं। एसेसपी श्रीतिवारे के मुताबिक सभी प्रभारी निरिक्षक वा थाना अध्यक्षो पी आरवी पोस्ट पार्टी दुआरा अपने अपने शेत्र में सुरक्षा के लिए लगातार जन चुपाल के माध्यम से लोगों को अफ़ाओं पर ध्यान ना देने वा आपसी सौह पादर बनाये रखने की अप्ली की जा रही है किसी भी संदिगत व्यक्ति वा संदिगत गतिवीधी की सूचना ततकाल पुलिस को देने के लिए कहा गया है गुरुवार को उन्नव में हैदरबाद जैसी हैवानियत की घटना सामने आई एक साल पहले गैंग रेप का शिकार हुई युवती को गुरुवार तड़के आरोपियों ने चाकु मार कर घायल किया फिर उस पर तेल छड़क कर जिंदा चलाने की कोशिश की आग लगने के बाद पिडिता का हाल जिसने भी देखा दहल उठा घटना स्थल से बचाओ बचाओ की अवास के साथ जलती हुई वह मदद मांग कर थाने की ओर भाग रही थी घटना स्थल से करीब एक किलोमीटर दूर रोट किनारे इस्तिद घर के पास पहुची यहाँ एक दुकान के पास गिर पड़ी यहाँ घर से बहा निकले शिफकरण वा अन्यमहिलाओं ने देखा तो सहम गए उन्होंने बताया कि पीड़ीटा के कपड़े जले थे और शरीर से धुवा निकल रहा था पीड़ीटा ने ग्रामिनों से पुलिस बुलाने को कहा ग्रामिनों ने 112 डायल कर पुलिस को सूचना दी पुलिस उसे अस्पताल ले गई एंबुलेंस चालक ने बताया कि गुरुवार सुभे 5-2 पर घटना की जानकारी मिली थी एंबुलेंस 5-8 मिनट पर घटना स्तल पर पहुँच गई यदी समय से एंबुलेंस ना पहुँचती तो पीडिता की हालत और भिगर सकती थी इस घटना से आला अफसर हिल गए डीजीपी वा एडीजी वा कमिशनर उननफ के डीएम वा एसपी से पलपल की जानकारी लेते रहे कमिशनर मुकेश मिर्शाम ने बताया कि सस्पी विनोध पांडे के नितरत्व में जाँच टीम कठित की गई है टीम में प्रभारी निरिक्षक बिहार अजेत रिपाठी, सरविसलांस, प्रभारी विकास पांडे, निरिक्षक क्राइम ब्रांच जितिंदर सेंग, चौकी प्रभारी धिरिंदर यादव, वा, हैड कॉंस्टिबल जबबार है पिडिता के बयान के अधार पर नामजद पांच लोगों के अलावा पुलिस गाओं के ही दो अन्य युवकों को भी हिरासत में लेकर पूछताच कर रही है शिवम की मुबाइल फोन से मिली कॉल डिटेल के अधार उसने घटना के कुछ देर पहले गाओं के एक युवक से फोन पर बात की थी मुख्या रोपी शिवम के साथ पिडिता का वेवाहिक अनुबंधन वाला दस्तावेज वारल हुआ है पिशले साल 19 जनवरी को दोनों ने 50 उर्पे के स्टैम पेपर पर अनुबंध तयार कराया था इसमें जिक्र था कि दोनों ने 15 जनवरी 2018 को विवा किया था पिडिता की ओर से 156 वा महिला आयोक को दिये गए प्राथना पत्र में जिक्र किया गया है कि शिवम ने उसके साथ वेवाहिक अनुबंध किया था कुछ दिन बाद उसने छोड़ दिया वह अपनी बुआ के घर रहने लगी तो शिवम वहां आ गया उसके बाद उसने अपने साथ ही शिवम के साथ मिलकर 12 दिसंबर 2018 को रेप किया वर्ष 2008 में हुए मुंबाई हमले में अपने माता पिता को खोच चुके इसराइली बालक मोशे होल्सबर्ग प्रधान मंत्री नेंदर मोधी का संदेश पाकर भावुक हो उठा पत्र में मोधी ने किशोर की कहानी को चमतकार के समान बताया जो लगातार हर किसी को प्रेड़ना देती है प्रधान मंत्री ने यह पत्र मोशे के बार मिद्ज वहा समारों पर भेजा है जो रविवार एक दिसंबर को आयोजित हुआ मोधी ने मोशे को भेजे पत्र में लिखा यह एक महत्रपूर्ण बदाव का शन है और अपनी जीवन यात्रा में एक एहम पड़ाव है सैंडरा का सहास और भारत के लोगों की दुआएं आपको लंबी उमर स्वास्त एवं सफल जीवन का अशिरवात देती रहेगी आपकी यहूदी विद्वान इसकी तुलना हिंदूों में होने वाले उपनयन से करते हैं। में 166 लोग मारे गए थे और 300 से अधिक लोग घायल हुए थे आतंगवादियों ने निर्मन हाउस को भी निशाना बनाया था जहां मोशे के मातापिता रभी गैबरियल और रिवाका हॉल्ट्बर्ग समेत 6 यहूदी मारे गए थे। कश्मीर मामले में फर्जी पोस्ट के कारण कई पाकिस्तानियों के ट्विटर अकाउंट को निलंबित किया जाना पाकिस्तानी सेना को रास नहीं आया है। और उसने ट्विटर की कश्मीर समर्थक अकाउंट से जूडी नीती पर सवाल उठाया है। इस बीच पाकिस्तान ने एक बार फिर इस मामले में पाकिस्तानियों के अकाउंट को निलंबित किये जाने पर आपचारिक रूप से ट्विटर से संपर्क कर अपनी आपत्ती दर्ज कराई है। पाकिस्तानी सेना के प्रवक्ता मेजर जनरल आसिव गफूर ने कई यूजर अकाउंट निलंबित किये जाने पर ट्विटर को जिम्यदार ठहराया है। उनका बयान अगस्त में 300 से अधिक ऐसे अकाउंट को निलंबित किये जाने के बाद आया है जिसमें कश्मीर को दिये गए विशेश दर्जे को भारत दुआरा वापिस लिये जाने पर टिपड़ी की गई थी। गफूर ने ट्विट कर ट्विटर की नीती के प्रती विरोध जताया। उन्होंने कहा कि इस मामले को अधिकारियों ने ट्विटर के समक्ष उठाया है और इसे जल्द ही सुलजा लिया जाएगा। अधियोरिटी के प्रवक्ता खुर्रे महरान ने दन्यूस को बताया कि उन्हें अकाउंट निलंबित किये जाने की 396 शिकायते मिली है जिसे ट्विटर के समक्ष उठाया गया है उन्होंने कहा कि ट्विटर ने इन में से केवल 66 अकाउंट को बहाल किया है 330 अभी भी निलं अगर आपको हमारी ये खबर जानकारी पूर्ण लगे तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाबकेस्री.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल पंजाबकेस्री.com को सब्सक्राइब करना ना भूले को सब्सक्राइब कर दिए सींब रहे हैंपकेस्ण पिल अभूबस वित वीडियो ये खार बमारे थती करें पंजाबकेस्टरी.com Uhr अभूबकेस्थ, में प्क्रेबकेस्धित